हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel daily updates engineering में। दोस्तों, आज के वीडियो में जो है हम लोग बात करने वाले हैं कि Mining Engineering में आगे चल के आपका फ्यूचर क्या होने वाला है। जैसे कि अगर आप लोग अभी Mining Engineering कर रहे हैं या कॉलेज में हैं या पीडीपीटी कर रहे हैं या पीजीपीटी कर रहे हैं, तो आपके लिए जो है आने वाला फ्यूचर क्या हो सकता है, या जो लोग बैठे हुए हैं उनके लिए जो है अपना जॉब के लिए क्या फ्यूचर हो सकता है, क्या फ्यूचर में उनको जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो कुछ काम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, मतलब उसके लिए जो है हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बता दूं कि एजुकेशन का मतलब सिर्फ जॉब लेना नहीं होता है। एजुकेशन का मतलब एक सक्षम इंसान बनना, अपना कैपेबल बनना, जिससे कि आने वाले फ्यूचर में हम कुछ ना कुछ कर पाएँ अपने दम पर, अपनी बदौलत। तो उसको कहते हैं दोस्तों एक सक्सेसफुल इंसान। सक्सेसफुल का मतलब यहाँ पर ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि आप लोगों की एक जॉब लगनी चाहिए, एक प्रॉपर जो है गवर्नमेंट जॉब हो या प्रॉपर कोई काम हो। दोस्तों, सक्सेसफुल का मतलब ऐसा होता है कि आप जो है एक अपनी बातों को सक्षम तरीके से रख पाए, किसी के समक्ष, किसी के सामने जो है अपनी बातों को कह सके। तो दोस्तों, इसी के लिए जो है हम लोग आज बात करने वाले हैं कि Mining Engineering में आखिर क्या फ्यूचर होने वाला है। दोस्तों, मैं सबसे पहले आप लोगों को एक बात बता दूं कि Mining Engineer बनने में कम से कम छः से सात साल का समय लगता है। क्यों लगता है? सबसे पहले जो है आप डिग्री या डिप्लोमा का ऑप्शन चुनते हैं। अगर आप एक डिप्लोमा स्टूडेंट हैं और डिप्लोमा का ऑप्शन चुनते हैं टेंथ के बाद या ट्वेल्थ के बाद, तो आफ्टर टेंथ या ट्वेल्थ जो है आपको तीन साल का सबसे पहले डिप्लोमा करना होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है तीन साल का डिप्लोमा करने के बाद आपको जो है कम से कम तीन से चार महीने लग जाते हैं एक प्रॉपर ट्रेनिंग लेने के लिए। प्रॉपर ट्रेनिंग के बाद जो है आप लोगों को एक साल की पीडीपीटी या पीजीपीटी करनी होती है। एक साल की पीडीपीटी के बाद जो है आप लोगों को कम से कम तीन से लेकर के चार महीने तक का वेट करना होता है आप लोगों को अपने सर्टिफिकेट के लिए, जिसमें ओवरमैन का सर्टिफिकेट हो सकता है, फोरमैन का हो सकता है, सर्वेयर का सर्टिफिकेट हो सकता है, अदरवाइज बहुत सारे सर्टिफिकेट होते हैं जिसके लिए आप एलिजिबल हैं। उसके लिए आपको जो है लगभग तीन से चार महीने का समय लगता है। यानी कि सबसे पहले आपने तीन साल तो दिया अपनी पढ़ाई में, एजुकेशन में, उसके बाद जो है आपको पाँच से छः महीने ट्रेनिंग लेने में लगे, एक साल आपने ट्रेनिंग किया, फिर आप जो है छः महीने आपको सर्टिफिकेट लेने में लगा, चार से छः महीने के बीच में अंतर हो गया, मतलब ये टोटल आपका पाँच साल चला गया। पाँच साल के बाद आप जब तैयारी करना शुरू करते हैं जब रिक्वायरमेंट का इंतज़ार करते हैं और आजकल जो है रिक्वायरमेंट काफ़ी कम देखने को मिलती है। तो दोस्तों आपको जो है एक सक्सेसफुल Miningengineer बनने में नॉर्मली पाँच साल का समय लगता है और जॉब तक पहुँचने में जो है आप लोगों को कम से कम छः साल से सात साल का समय लग जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए जो है हम लोग ये कहते हैं कि अगर आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आप लोग कॉलेज के टाइम पर हैं तो आप लोग खूब मन लगा के अपनी तैयारी कीजिए, खूब मन लगा के अच्छी तैयारी कीजिए, जिससे आने वाले समय में जो आपका कंपटीशन लेवल है उसमें आप अच्छे तरीके से फाइट कर पाएँ। क्योंकि आने वाले समय में दोस्तों Mining का फ्यूचर काफ़ी ब्रॉड है। ब्रॉड इसलिए कह सकते हैं क्योंकि अभी भारत में जो लगभग सेवेंटी परसेंट बिजली है वो कोयले से ही बनती है, यानी कि आने वाले समय में Mining का फ्यूचर जो है अभी काफ़ी है। और भारत में लगभग जो है 320 मिलियन टन कोयला जो है रिजर्व है अभी, यानी कि ये कोयला निकलने में समथिंग समथिंग 50 से लेकर के 100 साल के बीच में Time लगेगा, यानी कि 50 साल 100 साल जो है आपका Mining में फ्यूचर अभी है। तो इसके लिए जो है आप लोगों को आप ये सोच सकते हैं कि Mining में फ्यूचर अभी काफ़ी बाकी है। काफ़ी जो है एक सक्सेसफुल इंसान बनने के लिए, Mining में करियर बनाने के लिए एक बेटर ऑप्शन है। बट दोस्तों आप लोग जो है Mining के ऑप्शन को जब भी चुनते हैं तो आप लोग सोच समझ के चुनिए, क्योंकि इसमें काफ़ी समय लग जाता है। कम से कम जो है पाँच से सात साल के बीच का समय लगता है। जो न्यू स्टूडेंट है या जो न्यू Mining में अपना करियर जमाना चाहते हैं तो उनसे हम कहेंगे कि आप जो है सोच समझ के अपना ऑप्शन चुनिए, क्या आप लोग पाँच से सात साल देने को तैयार हैं या नहीं। क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत सारे सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। सबसे पहला टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए, फर्स्ट एड का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपके पास गैस टेस्टिंग का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद ही आप जो है एक ओवरमैन या फोरमैन के सर्टिफिकेट के लिए एलिजिबल होते हैं। देन आप जो है अपना प्रॉपरली बन पाते हैं एक Miningengineer. तो दोस्तों आप लोगों को आशा करते हैं कि ये समझ में आ गया होगा कि एक सक्सेसफुल या Miningengineer बनने में कितना समय लगता है। जी हाँ दोस्तों, पाँच से सात साल का समय लगता है Miningengineer बनने में और आप लोगों को भी लग सकता है। तो नए वाले जो स्टूडेंट हैं, जो लोग Mining में करियर बनाना चाहते हैं, उनसे हम कहेंगे कि आप लोग जो है सोच समझ कर कदम रखें। कि आप लोग इतने साल देने को तैयार हैं, अगर अभी भी देने को तैयार हैं तो आप लोग Mining फील्ड में कदम रख सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ जो है आज के वीडियो को हम ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा कि एक सक्सेसफुल Miningengineer बनने में या नॉर्मली Miningengineer बनने में कितना समय लगता है। तो thank you friend, thanks for watching this video.